जैसे बंजाने को गर्ण जैसे मैंने काफी दिन से देखा के अंदर बहुत बड़ी लोगों में फीलिंग आई है और जब यह फीलिंग आती है तब उनको यह एहसास होता है कि बाल कितना रोल अदा करते हैं वेज़ इट इस मेल और फीमेल उसमें बालों का बहुत बड़ा प्लेस होता है और जब बालों की बाद आती है तो हम घिज़े पीचे आज यह इस्तमान नहीं करते है आज हमारी हैरी स्टालिंग का प्लेटफॉर्म है वो है साइंटिपिक स्टरी कि हम बताते हैं कि आपकी शकल कैसी है आपका बोन स्ट्रक्चर क्या है आपके पास कौन सी पार्टी होने चाहिए आपके बालों का शैंपू कहते होना चाहिए एक तो बाल होता है डिजाइन जिसको आप हेर स्टालिंग रोलते हैं और दूसरी चीज़ होती ही उसकी किया कि हाव यू टेक किया आपके का भी इतना ही रोल होता है जितना कि आपके स्टाइलिंग का होता है अगर आप देख बाल नहीं करते हैं वाद तो स्टाइल बनाने को मतलब नहीं होता है बड़ी बड़ी जल्दी हमें एक चीज़ और शुरू करना जा रहे हैं वह है हेल्ट पार्ट अब दॉप क्योंकि हर एक आदमी करते हैं मेरे बाल बढ़ते हैं नहीं लेकिन वह यह बात जादा नहीं समझते कि आप उससे आपके हेल्ट का तालुक्या है जब उसकोई पता लगए का मेरी हेल्ट ठीक साक है एक्सेसाइज होगी वहाँ पर करने के लिए देनों कोई पता होगा मेरे में कोई डैफिशन्स ही नहीं है तो बालों की एक जड़कों बनाते हो देखिए यहाँ जो आप करते हैं वो तो एक वो एक सलता रहता है टेंपर लेकिन यह बाद दूर है कि कैलकता के अंदर जो अवेनस आई है जो पहले में टेक्टा था बांब्य बाद में आया कैलकता से हमाज तालोग बहुत पराना है इन दे बिगिनिंग एट वजस लाए कि आप कार ड्राइब कर तो तो फर्स गेर होता है आज सेंसे चलता है सेकि कि जब बाते हो रही है तो इस वक्ते बहुत शांदर तक लगजरी सालॉन में हम हभीजरी सालॉन में है है क्या कहना चाहेंगे काफी काफी मैं देख पर काफी अट्रै कर घ्राइक आदमी जब तक कि आपका एक ट्रेणि बैग्राउं का प्लेट फर्म ने होता विचिस वे भी काम नहीं कर सकता जब तक कि उसका बेसिकली ट्रेनिंग हो साइंटिपिक स्टाइग के उपर वेस्टेंड वर्ड में को भी नहीं हमारे सारे लोग काम कर ले तो हमारी पहचार उसे आती है कि विवर और इंडियन क्वालिफाइड फर्म इंगलंड बहुत दिर पहले की बा का एहसास ही बड़ा रिस्पेक्टिड है और जब उन्होंने यह पहचाना है कि मेरे बाली है जो मेरी पहचान को मेरे क्योटल लूप को जैने कर सकते हैं तो आपको बताओं कि सुबह से बाते हुए थे कि आपके साथ हमारी फ्रेंड से फेंपे बिल्कुल लाइब बाते हो जो मर्दों में होती है वो फीमेल में होती है तो इसका एक वेगली आंसर होता था कि यह मेल हामोन में जो चेंज आता है वो फीमेल में ने आता है तो एक यह आंसर बड़ा वेगली है इसका कोई सब्सक्रीड निगल गया गाएगा तो इसका परमेशों गरे है एक बड़ा सब्सक्राइब नहीं है तुकि जो हमारी लाइफस्टाइल चेंज होती है ना फिर जंगलों में रहते हैं एक जमानता है लोग अपने आपको बीटिफाइंग करते थे कि गले में केंदे हड्यों के मालव डालते थे और पत्तों की वह तो इसके पास जो स्टाइल आपका बनता है वह प्रॉपर जाता है तो आज हम वक्त के सासा जो चेंज होती है पॉबलम भी उसके मताबिक आती है एक बड़ी बारी किसे आप देखो आज का एक चोटा बच्छा पैदा होने के बाद में उसके हाथ में आप कंप्प्रिटर दे दीजे वो सबस्क्राइब काम करेगा ब्राजर ने पीपल हार है विगर एड तो वहां आपको भी पता लग तो क्या करना चाहिए क्या के चीजों पर देनी चाहिए और क्या करना चाहिए I think first of all मैं बालों से की बात पहले अगर करू तो पहले आपका टोटल बॉडी का स्ट्रेक्चर ठीक होना चाहिए आपकी एक्सराइज आपका प्रॉफर फूड बाल आपके जिसम का एक्रसा है कोई चीज यहां आती है तो यहां दरूर आती है अपने देगा हो कि बाल एक दफ़ा गिरता है फिर दुबार आ जाता है लेकिन लोग को ज़्यादर वहम होता है कि बाल मेरे बाल जादर गिर एक शैंपु में अगर आफके बालो गयर फ्वालो गया ही एक अग्रश्यादर आपको शैंपू में इस आं प्रष्यास हों कि बालो एक चीज पौर गया लगका लग कि नित्ना uzभ्रू जिन के पाम जोड़ मेरेस वहार ने जिए रहा कि लन्गा उनको के इस रहाल और ड्राइब आल कर ली वाल शुट भी वाश्ट वहन से भी अब वो ड्यूरेशन भी सही है कर नहीं है यह भी बड़ को अच्छा नहीं दूसरे आपका एक और चीज़ प्ले करती है वाटर मैं सोलता हूं कि मैंने बड़ा शांदर शंपू ले लिया लेकिन सलक्षिन आप श पर जाहिया वो कप्रवी साफ निंद होता है तो इसमें सॉफ्ट वाटर जो है वो भी बड़ा दूरी है दूसरे हमको शैंपू करने के बाद में यह देखना चाहिए कि दो शैंपू करते हैं और फाइनल फाइनली शुम्पे शुट भी ऑल शैंपू शुट भी आउट बा टीन होता है कि हम यहां पर जाएंगे तो हमें राइट गायदेंस मिलेगी राइट इंफ्समेशन मिलेगी काफी डूग ऐसा होता है कि वो खुडुड राइट नहीं है अगर दो बाते कह भी सकते हो सबस्क्ता है कि और साथ में हैं के निए नहीं नो एक तो आपने देखा कि सेलेक्शिन अफ़ प्रोडेक्ट शैंपू और कंडिशन और एक यह होता है कि मौसम के साथ भी चेंज होता है कि दूरेशन की शैंपू हमने बोली है कि एवन से भी कोना जाहिए यह जादा बढ़ जाता है और काम हो जाता है तो रेनी के अंदर क्या होता है कि मौसर होता है तो कर्ली बाल लुक्स मोर कर ली इस से लुस्मोर स्टेट तो उनको शैंपू करके पॉपर होना चाहिए लेकिन यह बाद रूब रहे सम काइंड ऑफ दी वैदर रिफ्लेक्ट शो करती यह बालों को यह उसको अगर लोग समझ कि काफी अच्छा लगा कुछ कहना चाहेंगे जो लोग इस वक्ते सुन रहे हैं उन सबी से I think definitely first of all बड़ी जरूरी चीज़ है यह पहले हम अपने हेल्थ की बात करें आपकी हल्थ रही होगी सब कुछ ठीक हो जाता है दूसरे यह मेरा अपना जादी तजर्वा भी है कि आपकी मिजास के अंदर healthy पनाना चाहिए आपके अंदर एक glamour होना चाहिए आप old जब होते हैं जब आप इस सट्या जाते हैं एक कड़ी बाते करते हैं you have a so I think आपकी age तो असर दिखाती है, आपकी हैल्स अच्छी हो, आपकी मिजाद के अंदर एक ग्लेमर होना था, यह ओल्वेज अज़ प्लेज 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 रोल, मैं यह कहता हूं कि बाल हमने ठीक कर दी है, राइट दूसरे चीज़े ठीक कर दी, लेकिन आपकी रियल ब्यूट ओल्वेज प्लेज खाए धर भूट और थी, प्लेज पर घकाफ कर दाली मिजादक घुटूर के ग्लेमर होना थाइए ब्लेज प्लें वरेवर यू आप से पर बाते करने के लिए काफी अछ़ा लगा आप से बाते करने के बहुत कुछ अमे जानने को मिला थैंक यू अमद अमद अभीजिए निमेश बिल्कुल लाइप पर्ट कर रहा हूं आप सभी के लिए हवीजिए ब्यूटी सलों से प्रिंस अवा शरोड म पर फूटी दिर पहले यहां पर इनौगरेट किया गया है और यहां पर आई हुए नन अदर दन माई फेवरेट हैस पैलिज एमद एमद अभीजिए इनके साथ हमारी बिल्कुल लाइप बाते हुई 91.9 फ्रेंट से अफम पे ताट सुडियो झाल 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 झाल